आज Himachal और पंजाब के दौरे पर रहेंगे यूपी के CM Yogi Adityanath. Himachal प्रदेश के मंडी और हमीरपुर में करेंगे जनसभा। पंजाब के आनंदपुर साहिब और लुधियाना में करेंगे रैली। ये बड़ी जानकारी इस वक्त के सामने निकल कर आ रही है। आज पंजाब को साधते हुए नजर आएंगे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, साथ ही साथ Himachal को भी वो साधेंगे। तो Himachal और पंजाब में उनका ये दौरा, जहां पर इन दोनों ही राज्यों में तमाम लोकसभा सीटों पर प्रचार प्रसार करते हुए नजर आएंगे। हिमाचल प्रदेश के मंडी और हमीरपुर में जनसभा करने का उनका कार्यक्रम है। पंजाब के आनंदपुर साहिब और लुधियाना में रैली करेंगे। तो Himachal और पंजाब के दौरे पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज रहने वाले हैं। देखिए, बीजेपी के स्टार प्रचारक हैं और लगातार तमाम राज्यों का दौरा करते हुए नजर आ रहे हैं। इससे पहले हमने देखा उत्तर प्रदेश जो उनका राज्य है जिसकी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी उन्हें दी गई है, वहां पर लगातार चुनावी प्रचार कर रहे थे। अलग अलग राज्यों में भी आज नजर आएंगे योगी आदित्यनाथ। एक तरफ Himachal को साधेंगे तो दूसरी तरफ पंजाब को। यूपी के CM Yogi आदित्यनाथ आज हिमाचल प्रदेश और पंजाब के दौरे पर रहने वाले हैं। इस दौरान CM Yogi सुबह ग्यारह बजकर पैंतीस मिनट पर हिमाचल प्रदेश के मंडी और दोपहर एक बजे हमीरपुर लोकसभा क्षेत्र में रैली को संबोधित करेंगे। वहीं दोपहर ढाई बजे CM Yogi पंजाब के आनंदपुर साहिब और दोपहर तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर पंजाब के लुधियाना लोकसभा क्षेत्र में जनसभा करेंगे। तो आज चार जनसभाएं योगी आदित्यनाथ की। मंडी का महामुकाबला, दिलचस्प यहां पर फाइट देखने को मिलेगी। बीजेपी की तरफ से अभिनेत्री कंगना रनौत को चुनावी मैदान में उतारा गया है। विक्रमादित्य सिंह कांग्रेस की तरफ से प्रत्याशी बनाए गए हैं। मंडी का जनादेश दो हज़ार उन्नीस का देख लीजिए। रामस्वरूप शर्मा इस सीट से जीते थे। आश्रय शर्मा को हार का सामना इस सीट से करना पड़ा था। तो मंडी का दो हज़ार चौदह का भी जनादेश देख लीजिए ग्राफिक्स के जरिए। रामस्वरूप शर्मा इस सीट से जीते थे। प्रतिभा सिंह को हार का सामना मंडी में करना पड़ा था। तो मंडी का जनादेश हमने आपको दिखाया। दिलचस्प फाइट कंगना रनौत और विक्रमादित्य सिंह के बीच में यहां पर देखने को मिलेगी। हमीरपुर का महामुकाबला भी देख लीजिए। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर बीजेपी की तरफ से यहां पर प्रत्याशी बनाए गए हैं और सतपाल रायजादा को कांग्रेस ने चुनावी मैदान में हमीरपुर से उतारा है। महामुकाबला इन दोनों के बीच में देखने को मिलेगा। हमीरपुर का जनादेश दो हज़ार चौदह का अनुराग ठाकुर इस सीट से जीते थे। राजेंद्र सिंह राणा को हार का सामना करना पड़ा था दो हज़ार उन्नीस में। तो हमीरपुर का जनादेश दो हज़ार चौदह का भी देख लीजिए। अनुराग ठाकुर इस सीट से जीते थे। राजेंद्र सिंह राणा को इस सीट से हार का सामना दो हज़ार चौदह में भी करना पड़ा था। लुधियाना का महामुकाबला, जहां पर रवनीत सिंह बिट्टू बीजेपी की तरफ से प्रत्याशी बनाए गए हैं। अमरिंदर सिंह राजा वडिंग कांग्रेस की तरफ से चुनावी मैदान में उतारे गए हैं। अशोक पाराशर पप्पी आम आदमी पार्टी की तरफ से चुनावी मैदान में उतारे गए हैं। लुधियाना में त्रिकोणीय मुकाबला देखने को मिलेगा इन तीनों ही कैंडिडेट्स के बीच में।
लुधियाना का जनादेश दो हज़ार उन्नीस का रवनीत सिंह बिट्टू इस सीट से जीते थे और सिमरनजीत सिंह बैंस को हार का सामना दो हज़ार उन्नीस में करना पड़ा था। तो लुधियाना का जनादेश दो हज़ार उन्नीस का आपने देखा। लुधियाना का जनादेश दो हज़ार चौदह का भी हम आपको ग्राफिक्स के जरिए समझाने की कोशिश करेंगे, जहां पर जीत हासिल की थी रवनीत सिंह बिट्टू ने और हरविंदर सिंह फुल्का को हार का सामना लुधियाना में दो हज़ार चौदह में करना पड़ा था।